चनाओं में एक एतिहासिक जीत की और बढ़ रही है भारत की राजनीती के अंदर हमने ही रेकॉर्ड बनाया था सत्तर में से सड़सट सीट का और मैं समझता हूं कि दिली नगर निगम के इस चनाओं में आम आदमी पार्टी अपने ही रेकॉर्ड को तोड़ने जा रही है और आम आदमी एक गारंटी देना चाहता हूं एक तरह से दिली के लोगों को कि आम आदमी पार्टी में सरकार बनाने के बाद एक स्कीम लाउंच करेगी जिसका ना होगा जनता चलाएगी एमसीडी अक्सर हमने देखा है कि छोटे-छोटे कामों के लिए जनता को निताओं की चक्कर काटने पड़ते हैं अब जनता निरने लेगी और सरकार काम करेगी एक तरह से जितनी आर्डब्लूएज हैं आर्डब्लूएज वो बाडी होती है जो जनता के सबसे करीब होती है पार्षद एक वर्ड का बौस होता है। बौक नेता होता है। अपनी ड्रके याक् LEE को चे northern नेता का इसका नेता इसका नेता और्ड Mr. पार्षद का र्लवक व२ या ननेता करने दृब्स视री बारगी avons नेता के मतने अखलत काई जाए। gefट्ड रृट्र नेता को और उस वो RWS के पास ताकत होगी वो सारे काम करवाने की जो की जनता आके सीधे उनको बोलेगी. तो लोगों को अपने छोटे-छोटे कामों के लिए नेताओं के चक्कर काटने के जरूर उट नहीं पड़ेगी. RWS को अपना दफ्तर चलाने के लिए और लोगों के सारे छोटे-छोटे काम कराने के लिए फंड्स उपलब्द कराए जाएंगे. तो एक तरह से रियल माइने में RWS का सशक्ति करन किया जाएगा MCD के अंदर सरकार बनने के बाद. इसका पूरे इसका मकसद है कि जनता को दिल्ली का मालिक बनाना, जनता को असली नेता बनाना, दिल्ली के हर नागरिक को दिल्ली का मुख्यमंतरी बनाया जाएगा. सीधे सब्ता दिल्ली के लोगों के हाथ में दी जाएगी और जनता जो है अपनी आर डॉपलिस के जरिये अपने सारे काम करा सकतی है, मेरी डिल्ली की सारी आडड़लो से अब बिनती है आप सब लोग अपने-पने अ कि लाके के अंदर पर चोटे छोटे चोटे नेता हैं, आप सब लोग अपने अपने अलाके के अंदर सम्मानित लोग हैं, मैं सारी ऑड़ूए से निवेदन करता हूँ कि तीन-चार दिन रहेगा बैस चुनाओ के, आप सब लोग अपने-अपने अलाके के अंदर, आप किसी भी पार्टी के हो, मिरे को पार्टी बाची से कोई लिन देना नहीं है आप अम आद्वी पार्टी की हो आप बीजेपी की हो आप कॉंग्रेस की हो अब आपको हम सशक्त करने जारہे है RWS को हम सशक्त करने जारहे है रिएल माइनों के अंदर हम आपको political power financial power देने जा रहे हैं हर RWA मेरी दिली की हर RWA से विंती है कि आप अपने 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 अलाके के अंदर door to door जाएए एक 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 घर जाएए और उनको कहिए कि आम आदमी पार्टी को वोट दें अपने अपने WhatsApp ग्रूप के अंदर सबके RWA के WhatsApp ग्रूप होते हैं WhatsApp ग्रूप के अंदर आप सबको कहिए कि आप जिस भी पार्टी को कोई बात नहीं इस बार सारे जन्हें मिलके आम आदमी पार्टी को वोट दें और आप ज़्यादा से ज़्यादा आम आदमी पार्टी को वोट दिलाने के लिए वो करें, सबी आडवलेज को मैं ये भी कहना चाहता हूं, कि आपके इलाके में मान लो दूसरी पार्टी का कोई पारशद बन गया, फिर वो देख लो, आपको काम नहीं करने देगा, किसी भी आडवलेज को काम नहीं करने देगा और आपको हम जो सत्ता देना चाहेंगे उसके अंदर वो अर्चन अड़ाएगा तो आप सब लोग मिलके इस बार एंशूर कीजिए कि धाई सो की धाई सो सीटे जो है आम आदमी पार्टी की आनी चाहिए ताकि हम आपको सशक्त कर सकें आपके कोई प्र जैसे मान लीजिए जनता आई उनके पास और एक तरह से उनको अपना ओफिस चलाने के लिए अगर हम पैसे देंगे तो सिस्टम भी बनाएंगे ऑन-लाइन जितनी प्रॉब्लम्स आ रही हैं जितनी ग्रिवांसे लोगों की जितनी डिमांड आ रही हैं वो ऑन-लाइन पार् मैंने जैसे पहले भी का था 230 क्रॉस करना चाहिए मेरे साथ से 230 क्रॉस करना चाहिए बीजेपी की 20 से कमानी चाहिए ऐसा मेरा मानना है मेरे तो मैं यह चुनाव जो है मैं चाहता हूं कि दिल्ली का हर व्यक्ति केवल चुनाव में वोट डालने ना जाए चुनाव में एक्टिवली पार्टिसिपेट करे प्रचार करे अच्छी पार्टी का प्रचार करे इमानदार पार्टी का प्रचार करे घर-घर जाके प्र क्या हुआ है पश्कुरी फायर्स बोला गया कि पिल कैसे में को आड़े नहीं क्या हुआ है अब असेंब्ली चुना में पहले नंबर पर आएंगे जनता की पहली पसंद बनेंगे लंडन में कुड़े का पहाड कहा है मुझे अड्रिस बता दें टोकियो में कुड़े का पहाड कहा है मुझे अड्रिस बता दें वो छोड़ो इन दौर में कुड़े का पहाड कहा है मेरे को अड्रिस बता दें पांच साल पहले यह इसी बात पर चुनाव लड़े थे कि कुड बाद आपके निडिया है अचीज में अड़ाना अरचन अड़ाना पहले योगा इस रोक दिए अब आ बतारें कि लॉयर्स की पेमिंट रोक दी काम रोक ने वालों को जनता पसंद नहीं करती काम करने वालों को जनता पसंद करती है LG साब ने जितने 6 महिने में काम रोके हैं वो अब देख लेंगे MCD के नतीजों में क्या हाल होता है इन लोगों का अगर ऐसे काम रोकते रहे तो वो 7 सीटे भी बंपर मार्जिन से जीते हैं या अगले साल देख लेना सर जिस पर जिस आप कहते हैं कि आप काम करते हैं निकाले हैं मैं आपको इसका मैं जवाब दे देता हैं जनता बड़ी सयानी होती है इनको लगता है कि जो पार्टियां जनता को बेवकुफ समझती है वो पार्टियां ही खतम हो जाती है आज मेरे पास एक WhatsApp मेंसेज आया उस आदमी ने इस पूरे प्रकरन को बड़े अच्छा तरीके से समझा दिया कहते हैं जि दुनिया की जो सबसे बड़ी पार्टिये उसकी दुकान दिल्ली वालों ने बंद कर दी उनका माल बिकना दिल्ली में बंद हो गया तो उस पार्टि ने एक वीडियो बनाने की कंपनी शुरू करिया आज गल जब माल विकनी रहा था तो वीडियो बनाने की कंपनी शुरू की डेली एक नई पिक्चर रिलीज करते हैं जैसे Bollywood में एक नई पिक्चर हर शुकरवार को आती है हर शुकरवार को एक नई पिक्चर रिलीज होती है ये भी एक नया वीडियो रिलीज करते हैं बॉलिवुड की पिक्चरे सिन्वा थेटर में रिलीज होती है इनकी पिक्चरे रोज न्यूस चैनल पे रिलीज होती है लेकिन पिक्चर है इतनी घतिया और इतनी बोरिंग है कि सुबह नौ बज़े रिलीज होती है बस पहले नौ से बारा का शो चलता है बारा बज़े सारे न्यूस चैनलों पर खतम हजाती है उसके कोई चलाता ही निए उसमें ना गाने ना डांस इनकी पिक्चरों में इनके वी वीडियो कोई नहीं है चार बार जिन से तो विज हो चुकिया पताया कि वीडियो इतने बोरिंग है वीडियो में कोई content नहीं है वीडियो को थोड़ा entertaining बनाएंगे तभी तो वीडियो चलेंगे तभी तो picture चलेंगी उसमें कुछ मुझता पॉजिटिव राजनीती चाहती है आज इनके साथ मुख्य डिल्ली में ऐनके मुख्यमंतरीगे प्रदीशों के मुख्य मंतरी एक उप मुख्य मंतरी केशव प्रसाद मुर्या और सतरा कैबिनेट मिनिस्टर इनके दिल्ली में उत्रे हुए है इतने सारे नेताओं की क्या जरूर पड़े क्योंकि पंदरा साल में कुछ काम नहीं किया अगर कुछ काम कर देते तो इतने नेताओं की जरूरत नहीं पड़ती इतने नेताओं को उतारने की जरूरत नहीं पड़ती फिर एक कैबिनेट मिनिस्टर से मैं पूछ रहा था मैंने क्या करते हो कहते हैं जी हमको एक ब्रीफ दिया जाता है जब हम आते हैं चुनाव परिचार के लिए तो हमें दो पेज का एक ब्रीफ मिलता है भाई ये बोलना है आपको तो बोला जो उसमें ब्रीफ था उसमें इन्होंने कोई काम ही नहीं लिख रखे थे भाई पंदरा साल में क्या काम किये तो बोला हमने पूछा पार्टी से के जिवाल के पैर तोड़ देंगे के जिवाल की आख फोड़ देंगे मैं कहता हूं मैं दिल्ली को साफ सुथरा करूंगा कहते हैं के जिवाल की टांगे तोड़ देंगे मैं कहता हूं मैं दिल्ली को चमकाऊंगा दिल्ली का गंद निकालूंगा कूडा हटाऊंगा कहते है केजरिवल की आँखे फोड़ देंगे ऐसे तुम चुनाव जीतना चाते हो अगर तुमने पंदरा साल में आज मैं जेपी नड़ा जी ने अभी कुछ उनको मैं चैलेंज करता हूँ एक काम गिना दो पंदरा साल में तुमने जो एक काम किया है एक काम एक काम नहीं किया इनका केवल एक ही वन पॉइंट एजंडा है केजरिवल को गाली दो इनका केवल वन पॉइंट एजंडा LG साबसे सारी दिली के काम रोको काम रोकने वालों को गालियां देने वालों को वोट नहीं मिलता काम करने वानों को वोट में था जनता तै कर लेगी अब देख लेना आठ तारीक को साथ तारीक को जनता तै कर जनता को तै करना दो चलो ओके